सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें सनिता सिनियर जी का वीडियो आज में आको यह वीडियो में इंग्लिश सब्चेक्ट में हमारा जो टेक्सबुक और मुदूबुक फोनिक्स है उसमें साउंड सिखाऊंग। फोनिक्स साउंड। नाओ इपने स्टार्ट विज एबी सिलेक्ट किया हैं। और वो फाइबी सिलेक्ट किया हैं। वो एबी सिडी में हम लोग साउंड कैसे प्रॉनाउंज करते हैं वो में आज आपको ये वीडियो में दिखाऊंगी। फ़र्स्ट को is letter A. Letter A, when we write letter A, at that time we can speak A, but we when we pronounce spelling for F4, then we can say F4, not A4. Like this. A. F. A. F. A. F. F. A. F. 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 Okay. Now next part is B. Letter B. B. Letter B, जब हम आप प्रनाउस करते हैं कोई भी स्पैलिंग, उसका B रिरुटए स्पैलिंग, जब हम पोई भी प्रनाउस करते हैं, तो उसको पोलते हैं, B, we can speak B, but when we pronounce any word or letter, at that time we can say Bob, Bob, B, Bob, Bob, B, Bob, Bob, B, Bob, Bob, B, Bob, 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 now third word is C, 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 C for cat, when we pronounce C, at that time in our mouth, sound comes C, but when we spell the word, at that time we can speak co, like this, co, co, cat, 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 we can speak, so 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 we can speak C for cat Next, D D, letter D D का प्रणामस होता है, दव D रिकर करा, हम लोग ओनी सामकिन सबसे देखे तो उसका हम लोग प्रणामसियेशन दव कर सकते है, दव, not D दव, D, दव, दव When we read this spelling, at that time we can speak D, D, so D, D, D D for D And last one is E E, A, A E, A, A तो जबबनें E का प्रणामसियेशन करते है, रिक्ते बग्स, लेटर E रिक्ते है तब हम उसका प्रणामसियेशन करते है, E पर जब हम उसका spelling देखे, तो E का spelling दाता है, A A, A, A A का spelling हम जब बोलते हैं, अब प्रणामसिद करते हैं जब A का spelling तब आता है, A तो इ-a-n इ-a-n ती पौर ए यह आज का विडियो है उसमें मैंने सिन्या कीजी के बच्चे लोगों को सिख फाइव लेटर्स साउंद बताएं वो साउंद में मैंने यह फाइव लेटर्स को कैसी प्रणाव की यह जाते हैं वो मैंने बताएं तो डियर पैरेंस आप गर में उनको फाइव लेटर्स साब निकल के अपने बच्चे को ऐसा बुलने का स्पिटिंग करने का आप रैक्टिस देश सकते हो तो आज का आपके बच्चे लोगों का भूंबब होता है कि यह जैसे कि मैंने स्पिट करके आपको बताया वैसा आप अमने बच्चे लोगों को गर में इतना फाइव लेटर्स का से प्रैक्टिस दो और हम लोग एके बाद दूसरा जी लेटर्स है वो हम लोग बाद में सिखेंगे थेंक्यू